उठो, समय हो गया, आज उत्तम सौच का दिवस है, सौच धर्मे के बारे में प्रकर्ष प्राप्त लोभा निर्वत्ति सौच है, लोभ है, खूब दोडाता है, इतना भगाता है कि हम ठक जाते हैं, इस लोभ के कारण रामचंजी भटक गए, सोने के मरग के पीछे पीछे कितना भागे, भागते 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 थक गए, हाथ से सीता चली गई, ऐसे ही यह सौच धर्म है, जिसके बारे में आचार परमेश्टी कह रहे हैं, प्रकर्ष प्राप्त लोभान निर्वत्ति, वे लोभ जो प्रकर्ष रता को प्राप्त है, अपने आपको मुक्त रखने का दिवस है, तीन प्रकार का लोग विशेश है, भोजन का लोग, परिस्त्री का लोग और परधन का लोग, आज के दिन बस संकल्ब करो कि भोजन में ग्रधता नहीं करेंगे, परिस्त्री की तरफ दोडेंगे नहीं, बाहर दिखने वाली मैला ही नहीं, मोबाइल में भी जो परिस्त्री दिख रही है, उसकी तरफ भी नहीं दोडेंगे, उसकी चर्चा भी नहीं करेंगे, परधन की तरफ भी नहीं दोडेंगे, ना MCX ना सेयर मार्केटिंग को देखेंगे, तो आज अपन अपना दिन बहुत अच्छा कर पाएंगे, और आज का छोटा सा नियम, सिर्फ एक दिन का पालन करके देखिएगा, एक छोटा सा संकल्प, आज पूरे दिन हम अंचने पानी का प्रयोग नहीं करेंगे, सोके उड़ते ही साथ सबसे पहले टॉलेट वाश रूम जाना पड़ेगा, वहां भी छ अंचना पानी, फ्लेश नहीं चलाएंगे, फ्लेश चलाने पे अंचना पानी, हाथ कपड़े भी अंचने पानी से नहीं धोएंगे, नहाएंगे भी अंचने पानी से नहीं, सिर्फ एक दिन संकल्प करके देखिए, आज पूरे दिन अंचने पानी का त्याग है, हमारा यह सौच धर्म हमारे जीवन में फली भूत हो क्योंकि अपना भविस अपनी तो जवाबदारी है ना चलो फिर तयार हो जाते हैं